कि यहाँ पर ऊपर चढ़ने के लिए आप इसमें देख सकते हो कि कितना अनाज भरा, कितना नहीं। तो इस सीढ़ी के माध्यम से आप बहुत सी आसानी के साथ इस मशीन के ऊपर चढ़ सकते हो और यहाँ पर देख सकते हो कि हाँ कितना भरा कितना खाली। तो किसान भाई ये रिवर्स वाला गियर बॉक्स आपको इस मशीन के अंदर मिल रहा है, जिस सिस्टम के माध्यम से भूसे को आप उसके अंदर इकट्ठा कर सकते हो। नमस्कार किसान भाई, मैं आपका दोस्त मनीष जाट और आप देख रहे हैं agritech master YouTube channel. किसान भाई आज हम आए सरदार एग्रो इंडस्ट्रीज जो कि पंजाब बठिंडा के भगता भाई विलेज के अंदर स्थित है। जैसा कि आप ये मेरे पीछे मल्टीक्रॉप थ्रेसर देख रहे हैं, आपने आमतौर पर बहुत सारी मल्टीक्रॉप थ्रेसर देखे होगी, लेकिन आज हम आपके लिए जम्बो मॉडल मल्टीक्रॉप थ्रेसर लेकर आए हैं, क्योंकि किसान भाई ये आपकी लेबर में इतना ज़्यादा पैसा बचत करेगी और इसके इतने इतने फीचर्स है, कमाल के फीचर्स, वो आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर बताएंगे। और आपको फीचर्स भी इतने शानदार लगेंगे कि आप भी बोलोगे वाह यार मनीष जी क्या मशीन लेकर आए हो। किसान भाई इस मशीन की संपूर्ण जानकारी जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहे। तो किसान भाई सबसे पहले इसके बेसिक फीचर्स की मैं बात बताऊं कि ये कितने एचपी ट्रैक्टर से चलेगी, तो आपको बता दूं कि ये मशीन चलाने के लिए आपके पास कम से कम 45 एचपी अबाउट ट्रैक्टर होना जरूरी है। और किसान भाइयों इस मशीन के अंदर आपको डी मॉडल मिलेगा, क्योंकि किसान भाई आमतौर पर जो मशीनें आती है वो सी सी बेल्टों के अंदर आती है, लेकिन ये मशीन डी बेल्ट के अंदर आती है। और इस मशीन में जैसे कि आप ये ड्रम वाला सिस्टम देख पा रहे हो, इसके अंदर आपका भूसा इकट्ठा हो जाएगा। आपको खेत पे ऐसा नहीं कि आप इसे सीधा ट्रॉली के अंदर भी लोड कर सकते हो। और ये आगे जो आप ड्रम देख पा रहे हो इसके अंदर आपका अनाज इकट्ठा हो जाएगा। कि इसकी कैपेसिटी रहेगी 10 क्विंटल, यानी 10 क्विंटल का अनाज आप इसके साथ एक साथ इकट्ठा कर सकते हो और फिर डायरेक्ट ट्रॉली के अंदर ले सकते हो। और किसान भाई सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इस ड्रम के अंदर किसान भाई को होगा, क्योंकि ये लेबर की इतनी बचत करेगा। किसान भाई आप ही जानते हो कि आज अगर आप सरसों निकाल रहे हो तो कल ही खेत को खाली करो, भूसे के लिए लेबर लाओ, कितना पैसा अलग से ट्रैक्टर लाओ तो कितना खर्चा बच जाएगा किसान भाई, और लेबर की कितनी ज़्यादा बचत होगी, क्योंकि आप भूसा डायरेक्ट सीधा खेत में से घर पे ला सकते हो और एक जगह इकट्ठा कर सकते हो, आपको दो दो तीन तीन खर्चों की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो किसान भाई अब बात करते हैं इस मशीन के फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले आपको जानकारी देते हैं कि ये मूंगफली और चावल को छोड़कर भारत के में जितने भी फसलें पाई जाती है वो लगभग सभी प्रकार की फसल निकाल देगी। और किसान भाई गीले माल की बात करें तो हल्का फुल्का अगर आपका गीला माल है तो नमी वाला तो वो भी ये मशीन आसानी के साथ निकाल देगी। तो किसान भाई जैसे कि आप सबसे पहले आपको जानकारी देते हैं कि मशीन को पूरी तरीके से पैक किया हुआ है, जिससे कि आपको नीचे तरपाल बिछाने वाली समस्या से ऐसे मान लो किसान भाई आप मुक्त हो गए हो। जैसा कि आप देख पा रहे हो गेयर को भी नीचे से बिल्कुल पूरी तरीके से कवर किया हुआ है, क्योंकि गेयर पे मिट्टी भी नहीं आएगी और यहाँ से गेयर वेयर खराब होने की किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो किसान भाई जैसे कि आप ये एलिवेटर देख पा रहे हो, पहले के एलिवेटर के अंदर पट्टा आता था जिससे कि दाना फोड़ने जैसी समस्या आती थी, इसके अंदर चेन वाला सिस्टम कर दिया और वो जो आपका ऊपर ड्रम है अनाज स्टॉक करने का सीधा उसके अंदर डाल दिया गया। ऐसा ही आप देख पा रहे हो आपका अनाज इसके अंदर स्टॉक होगा, इसकी कैपेसिटी 10 क्विंटल रहेगी। अगर आप सीधा ट्रॉली के अंदर लोड करना चाहते हो तो उसको ये जो पाइप है इसको यहाँ से खोलकर सीधा, जैसा कि आप देख पा रहे हो एक साथ इकट्ठा होने के बाद में घर पे लाते हो, एक जगह स्टॉक करना चाहते हो तो इसके माध्यम से बहुत ही आसानी के साथ स्टॉक कर सकते हो। और अब जब आप रास्ते पर चल रहे हो तो इसको वापस आप बहुत ही आसानी के साथ यहाँ पर वापस फोल्ड कर सकते हो और यहाँ पर एक लॉक दिया हुआ है, इसके माध्यम से आप इसे वापस लॉक कर सकते हो। आपको यहाँ पर टूल बॉक्स मिलेगा जिसके अंदर आप अपना पूरा सामान रख सकते हो कि ग्रीस कैन, हथौड़ी, पाने वाने जो भी इस मशीन के साथ आएंगे वो आप इसके अंदर आसानी के साथ रख सकते हो। और जैसे ही हम अगली तरफ आते हैं तो देखिए किसान भाई, जहाँ से आपका अनाज बाहर आएगा, यहाँ पर आपको एक फैन दिया हुआ है। इस फैन की हवा को भी आप अपनी इच्छा अनुसार एडजस्ट कर सकते हो। ये फिल्टर वाला है, ये इधर से हवा फेंकेगा, जो भी अनाज के साथ कचरा वचरा भूसा वूसा आएगा उसको उड़ा देगा। और ये देखिए किसान भाई, एक फैन आपको इस यहाँ पर मिलता है, ये आपके माल को फिल्टर करने के लिए काम में आएगा। इसकी हवा आप कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप बारीक फसल निकाल रहे हो जीरा वीरा तो इसकी हवा कम रखें। अगर आप चने वने गेहूं की फसल निकाल रहे हो तो इसकी हवा ज़्यादा करें, जिससे कि वो आपका फसल से भूसा उठा लेगा और ये अच्छी तरीके से ग्रेडिंग होकर आपकी फसल आ जाएगी। जैसा कि आप ये वाला सिस्टम देख पा रहे हो, ये जो बॉक्स बना हुआ है, ये जो आपके फसल के अनाज के साथ जो कचरा वचरा आता है, मिट्टी विट्टी आती है, तो इसको आप अपने चालने पर डालकर वापस ग्रेडिंग कर सकते हो। किसान भाई, इस फीचर्स का प्रॉफिट ये है कि किसान भाइयों को पहले क्या है कि ग्रेडिंग के लिए भी अलग से मशीन लेनी पड़ती थी, लेकिन ये फीचर्स कंपनी ने निकाल कर आपकी ग्रेडिंग के पैसे की बचत होगी। और किसान भाई, हमारा मकसद है किसानों के लिए, किसानों के साथ आप agritech master YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और किसान भाई, जैसे हम इसकी अगली तरफ आते हैं तो जैसा कि आप ये व्हील देख पा रहे हैं, व्हील का इतना ज़्यादा महत्व है वो मैं आपको बताता हूँ। किसान भाई, मशीन के अंदर जितने अधिक व्हील होंगे, जितने हैवी व्हील होंगे, आपके ट्रैक्टर पर लोड कम पड़ेगा। अगर इसकी व्हील की क्वालिटी की बात करें तो देखिए किसान भाई, इसकी मोटाई भी बहुत ज़्यादा है और इसकी व्हील का वजन भी बहुत ही ज़्यादा है। किसान भाई, जैसे कि आप ये बेल्ट वाला सिस्टम देख पा रहे हो, आपको दो बेल्ट के अंदर यहाँ पर दो पुलियाँ मिलेगी। और अगर इन बेल्टों की बात करें तो ये डी प्रकार की आपको बेल्टें मिलेगी। किसान भाई, इसके माध्यम से आप अपना आरपीएम सेट कर सकते हो। अगर आप गीला माल निकाल रहे हो तो आप हमेशा याद रखें कि नीचे वाली पुल्ली छोटी हो और ऊपर वाली बड़ी हो। अगर आप सूखे हुए की फसल निकाल रहे हो तो आप अपनी इच्छा अनुसार सेट कर सकते हो, यानी नीचे बड़ी पुल्ली और ऊपर छोटी पुल्ली रख सकते हो। तो किसान भाई, जैसा ही आप यहाँ पर देख पा रहे हो, आपको एमआरएफ के बारह चार अट्ठाईस के इस मशीन में टायर मिल रहे हैं। आपको इस मशीन में नौ सोलह के भी टायर मिल जाएंगे। किसान भाई, ये टायर बड़े होने का ये कि ग्राउंड से डिस्टेंस भी बढ़ जाता है। अगर मशीन इतनी हैवी है, उसको अगर कीचड़ विचड़ और रखा तो उसको खेत पर ले जाने के लिए आसानी रहती है। इस प्रकार से यहाँ पर इस मशीन में बारह चार अट्ठाईस के टायर है। अगर आपकी डिमांड छोटे टायरों की है तो आप छोटे टायर की भी डिमांड कर सकते हैं। और किसान भाई, इस मशीन में एक और ऐसा फीचर है जो आपको आमतौर पर किसी भी मशीन के अंदर नहीं मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये गियर वाला बॉक्स। तो किसान भाई, ये रिवर्स वाला गियर बॉक्स आपको इस मशीन के अंदर मिल रहा है, जिससे कि अगर आपकी लेबर माल ज़्यादा डालती है और आपको ऐसा लगता है कि पीछे वाली डोली चौक वोक हो रही है, तो इस हैंडल के माध्यम से आप बहुत ही आसानी के साथ अपनी फसल को वापस रिटर्न ले सकते हैं। और किसान भाई, इसकी डोली की साइज देखे किसान भाई, आपने आम तौर पर इतनी हाइट वाली डोली देखी होगी, लेकिन ये डोली की साइज भी कम है, जिससे कि हमारे घर की माताएं बहनें भी इस मशीन के अंदर आसानी के साथ काम कर सकती है। और किसान भाई, अब इसकी रोलर की क्वालिटी आपको दिखाते हैं। जैसे कि ये देखिए कि दांते लगे हुए और ये यहाँ पर खंगी टाइप में ब्लेडों के ऊपर नकुले दांते आ रखे जिससे कि आप अपनी फसल निकालोगे तो वो फसल वापस रिटर्न नहीं होगी और बहुत ही अच्छी तरीके से अंदर जाएगी। और किसान भाई ये वाला देखिए, ये वाला हैंडल आपको इस काम में आएगा। ये देखिए कि किसान भाई जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये ड्रम ड्रम का ढक्कन ओपन हो गया। तो आप जब भी आपका ड्रम चौक वोक आपको लगता है कि चौक वोक हो रहा है गीला माल निकालते समय, तो इस हैंडल के माध्यम से आप आसानी के साथ आपकी फसल को इसके अंदर वापस ले सकते हो। और किसान भाई जैसे ही आप ये मैंने बताया था कि ड्रम से वापस माल रिटर्न ले सकते हो, वहां पर अलग से ड्रम बनाए। आमतौर ने आप आमतौर पे आपने मशीनों में देखा होगा कि यहाँ से आपकी फसल वापस आती थी, लेकिन वहां पर ही इसको पूरी तरीके से कवर कर दिया है, जिससे कि आपका माल वहीं से वापस ड्रम के अंदर चला जाएगा। और किसान भाई जैसा कि ये आप ये पंप देख पा रहे हो हाइड्रोलिक वाला, इसका सिस्टम देखिए किसान भाई, इसको यहाँ से पाइप के माध्यम से आगे ले जाया गया है इस नली के माध्यम से, जिससे कि आप इसको डंपर वम्पर कर सकते हो। आप सीधा खेत पे अगर घर पे इकट्ठा करना चाहते हो तो इकट्ठा कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि फसल निकालने के बाद में भूसे को पूरे खेत के, अगर आपके पास पचास बीघा, दस एकड़, बीस एकड़ जमीन है, एक साथ निकाल, आप सोचते हो कि एक साथ स्टॉक कर ले पूरे भूसा का, तो उसको भी आप आसानी के साथ कर सकते हैं। और हम अभी आपको इसको ऊंचा उठाकर भी दिखाएंगे कि ये किस प्रकार उठता है। और ये पंप भी बहुत ही हेवी क्वालिटी का है किसान भाई, जैसा कि आप देख पा रहे हो इसके माध्यम से ये ऊंचा हो जाएगा। और ये खुलने का सिस्टम आपको दिखाते हैं। देख किसान भाई, ये यहाँ से आपको देख सकते हो इस प्रकार से ये पीछे वाला ढक्कन ओपन हो जाएगा। अभी आपको वीडियो चलाकर दिखाएंगे इसको। किसान भाई अगर इसकी बात करें कि ये कितने इंची ड्रम साइज में आती है, तो किसान भाई आपको 45 और 40 इंची में ये ड्रम साइज में मिल जाएगी। किसान भाई अगर इसके ड्रम की ब्लेडों की बात करें तो 235 ब्लेडें आपको इस मशीन के अंदर मिल रही है। और किसान भाई जैसे हम इसकी अगली तरफ आते हैं तो आपको यहाँ पर सेकंड व्हील मिलेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये भी बहुत ही हेवी क्वालिटी का आपको इस मशीन में व्हील मिल रहा है। और जैसे ही किसान भाई आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको खिड़की मिलेगी, जिसके अंदर आप आसानी के साथ देख सकते हो कि आपका माल किस तरीके से कटकर आ रहा है। और यहाँ पर देखिए कि एक बीच के अंदर रोड लगाकर उसके खंगे टाइप में लगा रखे है, जिससे कि आपके चालने पर वो जो माल रुकने के जैसी समस्या थी वो किसी भी प्रकार की नहीं आएगी। ये वाली जो पाइप देख पा रहे हैं ये आपके माल को आगे धकेलती जाएगी। किसान भाई ये मशीन आपको चार फैन में मिल रही है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये पूरी तरीके से ये फैन बिल्कुल पैक है, जिससे कि आपको दाना वाना उड़ाने जैसी किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। और ये आपका सेकंड फैन, थर्ड फैन, चार फैन, यानी ये मशीन आपको चार फैन के अंदर मिल रही है। और किसान भाई जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं फिल्टर वाला सिस्टम, तो किसान भाई आप यहाँ पर अगर ये चीज़ नोट कर रहे हो तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं चेन वाला सिस्टम है, इसके अंदर चेन के ऊपर ये रबड़ लगा रखा है, देखिए देखिए कितने स्टेबल है ये, आपको अनाज को बहुत ही अच्छी तरीके से पीछे लेकर जाएंगे और फोड़ने वोड़ने जिससे किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आई। और जैसा ही आपका वेस्टेज अगर आपके भूसे के साथ हल्का फुल्का दाना इधर से आता है तो वो इस फिल्टर के माध्यम से वो पीछे चला जाएगा। किसान भाई इसमें मल्टीपर्पज सिस्टम है, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप ये सिस्टम देखो, आप चाहते हो कि भूसे को अपने खेत पे रखें, जब फसल निकाल रहे हैं तो भूसे को जाने दे, उस ड्रम में आप भूसे को नहीं लेना चाहते तो वो आप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम तो ऊपर लेना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी के साथ, बहुत ही कुछ ही सेकंडों का काम है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इन फैनों को आप सभी फैनों को बहुत, जैसा कि मैंने अभी किया है, बहुत ही कम समय के अंदर ये इन फैनों को बंद करके और इस सिस्टम के माध्यम से भूसे को आप उसके अंदर इकट्ठा कर सकते हो। अगर इस भूसे की कैपेसिटी की बात करें तो ऐसे मान लो कि इसकी कैपेसिटी 9 से 10 क्विंटल भूसा इकट्ठे करने की है, जो कि ये पीछे अपने डंपर साइज पंप के माध्यम से पीछे आप एक जगह इकट्ठे कर सकते हो। अगर आप इसको सीधा ट्रॉली के अंदर लेना चाहते हो तो भूसे को ट्रॉली के अंदर भी ले सकते हो, यानी आपको ऑलराउंडर ये मशीन मिल रही है। और किसान भाई, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर जैसा कि ये ड्रम देख पा रहे हो, इसकी भी 10 क्विंटल तक कैपेसिटी है। और किसान भाई, जैसे ही मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ऊपर चढ़ने के लिए आप इसमें देख सकते हो कि कितना अनाज भरा कितना नहीं। तो इस सीढ़ी के माध्यम से आप बहुत ही आसानी के साथ इस मशीन के ऊपर चढ़ सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो कि हाँ कितना भरा कितना खाली, यानी इस मशीन में आपको बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर्स मिल रहे हैं। तो किसान भाई, जैसे आप ये आगे वाला सिस्टम देख पा रहे हो, आप अपने फैन के आरपीएम में इस पुलियों के माध्यम से बहुत ही आसानी के साथ सेट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि जीरे वीरे की फसल निकाल रहे हैं बारीक, अगर आपको उड़ने जैसी करते तो आप अपने इच्छा अनुसार इसे एडजस्ट कर सकते हो। और बेल्टों को टाइट उतारने चढ़ाने के लिए भी यहाँ पर एक हैंडल दिया हुआ है, जिससे कि यानी कुछ ही सेकंडों के अंदर आप इसे इन बेल्टों को एक पुली से दूसरी पुली पर आप बहुत ही आसानी के साथ ले सकते हो। किसान भाई, मैंने इस सरदार जो एग्रो इंडस्ट्रीज भगता भाई विलेज बठिंडा के अंदर है, ये किसान भाई के लिए बहुत ही अच्छी मशीन लेकर आई है, जिससे कि किसान भाइयों को लेबर के अंदर बचत होगी और कम समय में वो ज़्यादा काम कर सकते हैं। तो किसान भाई, मैंने इस मशीन के बारे में संपूर्ण ऑल डिटेल दे दी कि ये कितने एचपी ट्रैक्टर से चलेगा, कौन कौन सी फसल निकालेगा। तो अब कुछ किसान भाई सोच रहे होंगे कि हमें ये मशीन किस प्रकार मिलेगी। तो किसान भाइयों, जो आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हो और इस मशीन के बारे में संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा अब अगर आपको ऊपर वाला सिस्टम नहीं चाहिए, केवल अपना नीचे वाला मल्टीक्रॉप जो सादा मशीन है मार्केट के अंदर आती है वही चाहिए, तो वो भी आपको मिल जाएगी। अगर आपको बारह चार अट्ठाईस के टायर में चाहिए या नौ सोलह, यानी जो भी आपकी डिमांड है। किसान भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि इस मशीन का लाइव डेमो किसान भाई के साथ खेत पर शूट किया जाए तो आप कमेंट कर सकते हैं। जब भी फसल कटाई का समय आएगा, ये मशीन खेत पर चलेगी, तो हम आपके लिए किसान भाई के साथ खेत से सीधा लाइव वीडियो लेकर आए। तो फिर मिलते हैं एक और शानदार और ऐसे ही कमाल के वीडियो में। तब तक जय जवान जय किसान।